गुजरात विधानसभा चुनाव में दोनों चरण का मतदान हो चुका है। वोटिंग के बाद अब उम्मीदवारों के साथ साथ राजनीतिक पार्टियों की किस्मत भी ईवीएम में कैद हो गई है। गुजरात में 182 विधानसभा सीटों को लेकर एग्जिट पोल भी सामने आ गए हैं। सी-वोटर के सर्वे के मुताबिक गुजरात में बीजेपी इतिहास रचने के लिए पूरी तरह से तैयार दिख रही है। एबीपी सी वोटर्स ने मिलकर 30,000 लोगों के सैंपल साइज वाला सर्वे किया है, जिसके मुताबिक बीजेपी 182 सीटों में से 128 से 140 तक सीटों को जीत सकती है। वहीं कांग्रेस 31 से 43 सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है, जबकि पहली बार चुनाव लड़ रही आम आदमी पार्टी 3 से 11 सीटें जीत सकती है, जबकि अन्य के खाते में 2 से 6 सीटें जा सकती हैं। सर्वे के मुताबिक गुजरात में 134 सीटों पर बीजेपी की जीत का अनुमान है, जबकि साल 2017 के चुनाव में बीजेपी ने 99 सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं सर्वे के मुताबिक कांग्रेस को बड़ा नुकसान हो सकता है। जहां 2017 के चुनाव में कांग्रेस 77 सीटों पर जीत दर्ज की थी, वहीं इस बार कांग्रेस के 37 सीटों पर जीत का अनुमान है। वहीं आम आदमी पार्टी के 7 सीटों पर जीतने का अनुमान है। गुजरात में वोट शेयर की बात की जाए तो जहां बीजेपी को 2017 के विधानसभा चुनाव में 49.1% वोट शेयर मिला था, तो वहीं सर्वे के मुताबिक इस बार बीजेपी को 49.4% वोट शेयर मिल सकता है, यानी बीजेपी को 0.4% वोट शेयर का इजाफा हुआ है, जबकि कांग्रेस के वोट परसेंटेज में गिरावट देखने को मिल रही है। सर्वे के मुताबिक कांग्रेस को इस बार 32.5% वोट मिलने का अनुमान है, जबकि 2017 के चुनाव में 41.4% वोट मिला था। वहीं आम आदमी पार्टी को 15.4% वोट शेयर मिलने का अनुमान सर्वे में जताया गया है। गुजरात में 8 दिसंबर को नतीजे घोषित किए जाएंगे, जिसके बाद आंकड़े साफ हो जाएंगे। क्या गुजरात में बीजेपी इतिहास रचेगी या फिर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी कुछ कमाल कर पाएंगी?